Hello everyone and welcome back. आज के क्लास में हम एक और बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक और इस चैप्टर का मोस्ट प्रोबेबली आखिरी टॉपिक, मैं मोस्ट प्रोबेबली आखिरी टॉपिक क्यों बोल रहा हूं, बिकॉज इस सिलेबस में जो हमारा जो B.COM का सिलेबस है उसमें यूनिट वन में जितने भी टॉपिक्स हैं वो सारे कवर हो गए हैं। मतलब ये वो टॉपिक्स हैं जो 85% ऑफ द क्वेश्चन पेपर तुम्हारा कंसिस्ट करता है। ठीक है, मैं तुम्हें पहले भी बताया था कि ये जो पूरा सीरीज है, इस पूरे सीरीज को अगर तुम कंप्लीट करते हो तो तुम्हारे पेपर में 85% का कॉमन मिलेगा तुमको। ठीक है, लेकिन इसके बाद भी 15% टॉपिक ऐसे होंगे जो तुम्हें यहां से हो सकता है 15 भी इनफैक्ट नहीं, मैं इनफैक्ट इसको 10 कर देता हूं और इसको ना 90 कर देता हूं। ठीक है, इसको 90 कर देता हूं क्योंकि 90% हमारे यहां से ही आता है। 10% टॉपिक ऐसा होगा जो शायद कहीं बाहर से आ सकता है, और ये कहां से आएगा 10% का जो टॉपिक है, ये टॉपिक मैं जो डिटेल्ड नोट्स मोबाइल एप्लीकेशन में अपलोड किया हूं वहां से आएगा। ठीक है, मेरा ऑब्जेक्टिव है हर बच्चे को 90 आउट ऑफ 90 दिलवाना, प्लस ये जो 10 है ये वो बेसिक्स क्वेश्चन होते हैं जहां पर तुम 2-3 मार्क 4 मार्क तो ले आओगे, तो वहां से 90, यहां से 3-4 मार्क, यहां चलो 90 नहीं भी पकड़े तो 90 मार्क का अटेंड करते हो, मान लो इतने अच्छे से हम लिखेंगे, जो मैं नोट्स दिया हूं इस अच्छे इतने अच्छे से लिखेंगे कि 80 तो हम स्कोर कर लें और यहां से 3-4 मार्क हम लोग स्कोर कर लें, टोटल मिला के 84 85 आ जाएगा, जो कि हमारे एग्जाम्स के लिए बहुत अच्छा स्कोर माना जाता है। ठीक है, B.COM के एग्जाम्स के लिए। तो इसीलिए मैं कहीं पे भी ये नहीं बोलता कि मैं गारंटी देता हूं तुम्हें 100 आउट ऑफ 100 दिलवाने का। अगर तुम्हें मन है 100 आउट ऑफ 100 लाने का तो फिर वो जो चार चार सौ पाँच पाँच सौ पेजेस के जो बहुत सारे ऑथर्स के बुक होते हैं ना, उनको लेकर बैठ जाओ और उसके पढ़ते जाओ, तुम्हारा जीवन उसी में चला जाएगा। सुबह से रात पढ़ोगे तो तुम्हारा सेमेस्टर तक भी शायद तुम सारे सब्जेक्ट को अच्छे तरीके से कंप्लीट नहीं कर पाओगे। इसीलिए मैं बोलता हूं जो मैं सीरीज पढ़ा रहा हूं ये पूरे सीरीज को कंप्लीट कर लो, इसके नोट्स को अच्छे तरीके से पढ़ लो। मैं मोबाइल एप्लीकेशन में बहुत सारे पास्ट ईयर के पेपर्स, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, मेरे दिए गए प्रैक्टिस सेट क्वेश्चंस जो कि मैं बहुत सारे पुराने पास्ट ईयर के एग्जाम्स के पेपर को देखकर बनाया हूं और एक्सपेक्टेड है कि उसी में से क्वेश्चंस आएंगे, वो सारा कुछ कर लो। फिर अगर तुम्हें लगता है कि नहीं अब मैं और पढ़ सकता हूं, इसके बाद भी मुझे और पढ़ाई करना है, तब फिर तुम कर लेना डिटेल्ड नोट्स जो कि मोबाइल ऐप में वो भी अवेलेबल है। मतलब मैं तुम्हें 100% अवेलेबल करवा रहा हूं, लेकिन पढ़ा 90% रहा हूं, 10% तुम्हें सिर्फ नोट्स से मिलेगा जो कि तुम्हें खुद से पढ़ना पड़ेगा अगर तुम इसको पढ़ना चाहते हो तो। और मैं तो सजेस्ट करूंगा कि ये 10% पर दिमाग ही मत लगाओ, डिटेल नोट्स को खोलकर देखने की भी जरूरत नहीं है, तुम ये नोट्स को पढ़ लो पूरा अच्छे तरीके से। प्लस मोबाइल एप्लीकेशन पर जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस दिए जाएंगे, जो मैं लाइव सेशंस करवाऊंगा एग्जाम्स के आसपास, वो प्लस जो पास्ट ईयर के क्वेश्चन पेपर्स मोबाइल ऐप में ऑलरेडी है, जो प्रैक्टिस सेट्स मैं तुम्हें मोबाइल एप्लीकेशन पर दूंगा, वो कर लेना, मोर देन सफिशिएंट तुम्हारे एग्जाम्स के लिए वो होगा। ठीक है, चलो शुरू करते हैं हम फटाफट से आज का टॉपिक, जिसका नाम है fourth type of economy, Islamic economy. हम तीन प्रकार के इकोनॉमी के बारे में ऑलरेडी पढ़ लिए हैं, आ, हमारा socialistic economy, capitalistic economy and mixed economy. आज आखिरी टॉपिक हमारा है Islamic Economy. इसके बाद हमारा यूनिट नंबर वन कंप्लीट होगा। हो सकता है फ्यूचर में कोई और टॉपिक का एडिशन हो जाए, तो अगर फ्यूचर में कोई नया टॉपिक एग्जाम्स में आना शुरू हो जाएगा या मुझे लगेगा कि ये टॉपिक्स एग्जाम में अब आ सकते हैं, तब मैं इसके आगे इसको ऐड कर दूंगा। इसीलिए मैं बोल रहा हूं मोस्ट प्रोबेबली ये अभी के सिलेबस के अकॉर्डिंग ये तुम्हारा पूरा फाइनल और आखिरी टॉपिक है इस चैप्टर का। ठीक है, चलो शुरू करते हैं फटाफट से। नाम है Islamic Economy. ठीक है, अब जो बच्चे मोबाइल ऐप डाउनलोड नहीं किए हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मोबाइल ऐप का लिंक है, डाउनलोड जरूर से कर लेना, बहुत सारा एडिशनल कंटेंट वहां पर तुम्हें मिलेगा। प्लस एक मोबाइल नंबर नीचे दिया गया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उस मोबाइल नंबर में जरूर से WhatsApp कर देना अपने कॉलेज का नाम, मैं तुम्हें तुम्हारे कॉलेज के ग्रुप में ऐड कर दूंगा, जहां से तुम्हारा पूरा B.COM का जर्नी और पूरे कॉमर्स का जर्नी का जिम्मेदारी हम ले लेंगे। हम तुम्हारा कोई भी प्रॉब्लम है हम उसको सॉल्व करके देंगे। चलो शुरू करते हैं फटाफट से। Islamic Economy, नाम है Islamic Economy. देखो मैं क्लियरली बता देता हूं, ये वाले इकोनॉमी के बारे में मुझे बहुत कुछ नहीं पता है, ठीक है। तो जो बुक में लिखा है मैं उसके अकॉर्डिंग ही तुम्हें पढ़ाऊंगा। यहां पर मेरा एडिशनल नॉलेज नहीं है, क्योंकि मैं कभी भी Islamic Economy जो है और कहीं पर जहां पर भी मैं पढ़ाता हूं वहां पर कहीं पर भी नहीं होता। नॉर्मली जो इकोनॉमी के बारे में हमें पढ़ाया जाता है, तीन प्रकार का इकोनॉमी के बारे में, कैपिटलिस्टिक हो गया, सोशलिस्टिक हो गया एंड मिक्स्ड हो गया। लेकिन B.COM के एग्जाम में ये एक और प्रकार का इकोनॉमी, Islamic Economy के बारे में कभी कभार क्वेश्चन आ जाता है। तो ये वाला टॉपिक पर मेरा उतना एक्सपर्टीज नहीं है, ठीक है। तो लेकिन मैं बहुत सोच समझकर, बहुत प्रिपेयर करके इसका नोट्स को बनाया हूं, जो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स, जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पार्ट है उन पार्ट को लिखा हूं। तो तुम इस वाले वीडियो में मेरे नॉलेज को जज मत करना। हो सकता है तुम्हें इसके बारे में मेरे से ज्यादा पता हो, हो सकता है मुझे ज्यादा पता हो, तो इस वाले टॉपिक में तुम मेरा नॉलेज को टेस्ट मत करना, बस जो यहां पर लिखा हुआ है मैं वो तुम्हें पढ़ाऊंगा आज, ठीक है। चलो आज एक वीडियो में ऐसा होगा, और पूरे MACRO इकोनॉमिक्स में ऐसा कभी नहीं होगा, क्योंकि MACRO इकोनॉमिक्स और माइक्रो इकोनॉमिक्स मेरा फेवरेट सब्जेक्ट है। लेकिन मैं जितना भी MACRO एंड माइक्रो पढ़ाता हूं उसमें कहीं पर भी Islamic Economy के बारे में नहीं दिया गया है। लेकिन B.COM में एग्जाम में क्वेश्चन पहले आया हुआ है Islamic Economy के बारे में, what is Islamic economy and what are the features of Islamic economy. तीन से चार मार्क का क्वेश्चन एग्जाम में आया हुआ है। इसी वजह से मैं आज जो यहां पर दिया है वही तुम्हें पढ़ाने जा रहा हूं। चलो हम टॉपिक को शुरू करते हैं। Islamic Economy क्या होता है? Islamic economy refers to economic system that is guided by principles and values. कौन गाइड करता है? Principles and values derive from Islamic teachings. Islamic teaching से ये वैल्यूज को डेराइव करता है, ठीक है। जो इस्लामिक का जो लॉ है उसके अंदर जो लिखा हुआ है, प्राइमरीली बेस्ड ऑन शरिया उसको बोलते हैं। मेरा हो सकता है प्रोनाउंसिएशन गलत हो जाए कहीं पर, तो उसके लिए मैं माफी चाहूंगा क्योंकि इसमें मेरा एक्सपर्टीज नहीं है। शरिया या फिर मैं इसको बोलूंगा इस्लामिक लॉ, जो इस्लामिक लॉ में लिखा हुआ है उसके अकॉर्डिंग ये वाला इकोनॉमी को चलाया जाता है। It encompass a unique approach to economic organisation. देखो मैं एग्जांपल दूं, दुबई इतना ज्यादा ग्रोथ एंड डेवलपमेंट क्यों आ गया दुबई में? माना उनके पास बहुत सारे रिसोर्सेज थे, लेकिन उनका इकोनॉमी चलाने का तरीका भी बहुत अलग है, ठीक है। Islamic Economy जो होता है वो ग्रोथ ओरिएंटेड इकोनॉमी होता है। वहां पर बहुत सारे यूनिक प्रिंसिपल्स को फॉलो किया जाता है, जिससे कि वहां पर ग्रोथ एंड डेवलपमेंट बहुत तेजी से होता है, जो कि बाकी कोई और इकोनॉमी उस चीज को फॉलो नहीं कर पाता है, ठीक है। देखते हैं क्या-क्या ऐसे यूनिक चीजें हैं जो Islamic Economy फॉलो करता है। सबसे पहले है it encompass a unique approach to economic organisation, governance and ethical conduct, aiming to achieve social justice. इनका ऑब्जेक्टिव क्या होता है? इनका ऑब्जेक्टिव होता है social justice, equitable distribution of wealth, कोई भी गरीब ज्यादा ना रहे, कोई अमीर ज्यादा ना रहे, इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन हो, जिसको जितना मिलना चाहिए उसको उतना मिले। एंड सस्टेनेबल डेवलपमेंट, एक ऐसा डेवलपमेंट जो कि हम फ्यूचर में भी कंटिन्यू कर सकते हैं, उसको हम बोलते हैं sustainable development while adhering to Islamic principles. Islamic principles जो हैं उसको फॉलो करते हुए, इस्लामिक के जितने भी प्रिंसिपल्स हैं वो वायलेट नहीं होने चाहिए। ऑब्जेक्टिव क्या क्या रहेगा? पहला ऑब्जेक्टिव है सोशल जस्टिस, दूसरा ऑब्जेक्टिव है equitable distribution of wealth and तीसरा ऑब्जेक्टिव है सस्टेनेबल डेवलपमेंट। ये तीन ऑब्जेक्टिव के साथ इस्लामिक लॉ को बनाया जाता है। सर इसके फीचर्स बता दो, आ जाओ। सबसे पहला features adherence to Sharia principle, मतलब एडहियरेंस टू इकोनॉमिक लॉ। जो इस्लामिक लॉ है, ये क्या छोटा बड़ा लिख रहे हो सर, इस्लामिक लॉ, जो इस्लामिक लॉ है, इस्लामिक प्रिंसिपल है, उसको फॉलो करना ही पड़ेगा। वो नहीं फॉलो करोगे तो काम नहीं चलेगा। तो ये लॉ को तो तुम्हें फॉलो करना ही पड़ेगा। The foundation of Islamic economy lies in adherence of Sharia principle. Sharia का मतलब होता है economic Islamic law derive from the Quran. उनके कुरान में जो लिखा हुआ है वहां से ये प्रिंसिपल्स एंड लॉज को बनाया गया है। The holy book of Islam and Sunnah, teachings and practices of Prophet Muhammad. ठीक है, क्या होता है मुझे उतना ज्यादा नॉलेज नहीं है, मैं पहले बता देता हूं। ठीक है, तो तुम ये वाले वीडियो में मेरा नॉलेज को टेस्ट मत करना, क्योंकि मुझे उतना ज्यादा नॉलेज नहीं है। अगर मैं कुछ गलत बता दूंगा तो बेकार में दिक्कत हो जाएगा। इस वजह से मैं जो लिखा है चुपचाप से रीडिंग करता हूं, पढ़ना है तो पढ़ लो, वरना ये वाला टॉपिक खुद से पढ़ लेना। ठीक है, मैं लेकिन यहां पर जो लिखा है अगर तुम इसे एग्जाम में लिख कर आते हो तो ये मैं गारंटी दे सकता हूं कि फुल मार्क्स मिलेगा, एक मार्क भी कोई काट नहीं पाएगा, क्योंकि मैं ये जो टॉपिक है बहुत रिसर्च करने के बाद लिखा हूं। ठीक है, चलो आ जाओ। दिस प्रिंसिपल इंक्लूड जस्टिस, इसमें जस्टिस होता है, इक्विटी, इंसाफ एंड प्रोविजन ऑफ इंटरेस्ट। देखो तुमको पता है इस्लामिक लॉ क्या बोलता है? इस्लामिक लॉ बोलता है इंटरेस्ट देना या इंटरेस्ट लेना गलत काम है, पैसे ब्याज में देना, इंटरेस्ट पर देना गलत है। किसी को इंटरेस्ट देना या किसी से इंटरेस्ट में पैसा लेना दोनों गलत है। Provision of interest, uncertainty, exploitation and excessive speculation. तुम स्पेकुलेशन शेयर मार्केट में ट्रेडिंग करना भी गलत होता है, स्पेकुलेटिव गेन्स भी एक्सेसिव करना गलत होता है एज पर इस्लामिक लॉ। ठीक है, चलो next point number two, provision of interest. तुम ना इंटरेस्ट दे सकते हो ना इंटरेस्ट ले सकते हो। ठीक है, Islamic economy prohibits the charging and paying, charging और पेइंग ऑफ इंटरेस्ट। तुम ना चार्ज कर सकते हो किसी से इंटरेस्ट, ना तुम किसी को इंटरेस्ट पे करोगे। सर बैंक को भी नहीं करेंगे? नहीं, बैंक से लोन लेना भी गलत है, लेकिन आज के लाइफ, आज के रियलिटी अगर देखोगे तो बिना इंटरेस्ट दिए या लिए पॉसिबल नहीं है इकोनॉमी को चलाना। ठीक है, ऑन लोन्स और financial transactions. Islamic finance operates on profit sharing arrangements. Islamic में पैसा जो दिया या लिया जाता है वो प्रॉफिट शेयरिंग मतलब पार्टनरशिप के अकॉर्डिंग किया जाता है। ठीक है, रिस्क शेयरिंग पार्टनरशिप, पार्टनरशिप में रिस्क शेयरिंग भी होगा, प्रॉफिट शेयरिंग भी होगा। And asset backed financing structure such as मुरादा मुरादबा, प्रॉफिट शेयरिंग एंड तो जो भी लिखा है कॉस्ट प्लस फाइनेंसिंग। ठीक है, पढ़ लेना इसको। नेक्स्ट चलते हैं पॉइंट नंबर थ्री में, एम्फेसिस ऑन सोशल वेलफेयर।
सोशल वेलफेयर में हमारा एम्फेसिस ज्यादा होता है। सर क्या आप इस टॉपिक को ऐसे ही पढ़ा, मेरा मजबूरी है बच्चों, मुझे नहीं आता ये टॉपिक, मैं क्या करूं बताओ, मुझे उतने अच्छे से नहीं आता है टॉपिक, लेकिन कोर्स में है, सिलेबस में है, तो मैं मेरे बच्चों को पढ़ाऊंगा, बिना पढ़ाए तो होगा नहीं काम, तो इसीलिए वजह से मुझे अगर उतने अच्छे से ये टॉपिक नहीं आता है तो मैं क्या कर सकता हूँ बताओ। लेकिन तुम्हारे लिए मैं मेहनत करके नोट्स बना दिया हूँ ताकि एग्जाम में तुम्हें फुल मार्क्स मिल जाए, ठीक है। देखो, Islamic economy prioritise the welfare of society as a whole. Islamic economy का मेन प्रायोरिटी होता है कि वो इकोनॉमी के ग्रोथ एंड डेवलपमेंट के लिए काम करे। Emphasis social justice, equity and the elevation of poverty. Zakat, one of the five pillars of Islam. पांच पिलर्स होते हैं इस्लाम के अंदर में। Mandates the giving of portion of one's wealth to those in need. अगर किसी को नीड है तो तुम अपना वेल्थ में से एक पोर्शन उसको दोगे, ये मैंडेटरी है according to five pillars of the Islam, ठीक है। Serving as a mechanism for wealth redistribution and social support. लोगों को सपोर्ट करने के लिए, वेल्थ का रीडिस्ट्रीब्यूशन के लिए, अगर किसी को पैसे की जरूरत है तो तुम अपने पोर्शन में से एक हिस्सा उसको दे दोगे। ऐसा कहाँ लिखा हुआ है? ऐसा इस्लामिक लॉ में लिखा हुआ है। सर क्या रियल लाइफ में ऐसा होता है? बहुत सारे जगहों में होता है, बहुत सारे जगहों में नहीं होता है। एथिकल कंडक्ट एंड मोरालिटी, ये लोग बात करते हैं एथिकल कंडक्ट करने का। इस्लामिक लॉ बोलता है एथिकल कंडक्ट होना चाहिए और मोरालिटी होना चाहिए, बेसिक मोरालिटी होना चाहिए। Islamic economy promotes ethical conduct, honesty, fairness and transparency in economic transactions. It discourages exploration, fraud, speculation and unethical business practices. तुम कोई भी प्रकार का अनएथिकल बिजनेस प्रैक्टिसेस नहीं कर सकते। Islamic Economy बहुत अच्छा इकोनॉमी होता है, तुम्हें पता है वहां पर जो इस्लाम के लॉज, रूल्स एंड रेगुलेशन लगते हैं उससे बिजनेस का बहुत ज्यादा ग्रोथ एंड डेवलपमेंट होता है, इकोनॉमी का भी बहुत ज्यादा ग्रोथ एंड डेवलपमेंट होता है। ये जो रूल्स एंड रेगुलेशन ये लोग बनाए हैं बहुत सोच समझ के बनाए हैं, ऐसे नहीं कोई भी रूल्स एंड रेगुलेशन बनाए। इस्लामिक लॉ बहुत ही सोच समझ के बहुत ही अच्छे तरीके से डिजाइन किया गया है। तो मुझे हालांकि नहीं पता Islamic Economy के बारे में, लेकिन Islamic Economy बहुत अच्छे तरीके से प्लानिंग करके बनाया जाता है, इसीलिए यहाँ पर ग्रोथ है। तुम देख लो कितने भी इस्लामिक कंट्रीज को उठाकर देख लो, हर कंट्री बहुत अच्छा ग्रोथ एंड डेवलपमेंट के फेज पर है, तो वो वहां पर ज्यादा अच्छा होता है। Business activities are expected to adhere to Islamic ethical guidelines known as अदब अल जो भी है मुझे नहीं पता, ठीक है। चलो next, role of the state and market. State मतलब गवर्नमेंट का क्या रोल होगा और मार्केट का क्या रोल होगा, मतलब प्राइवेट एंटरप्रेन्योर्स का क्या रोल होगा। While Islamic economy values private enterprise, ये लोग बोलते हैं प्राइवेट एंटरप्राइज होना चाहिए, and market mechanisms.
It also recognize the role of state in regulating the guide, uh, regulating and guiding economic activities to ensure adherence to Islamic principles and promote public welfare. ठीक है, मतलब गवर्नमेंट भी होगा, प्राइवेट एंटरप्राइज भी होंगे, प्राइवेट एंटरप्राइज अपने मार्केट को चलाएंगे, गवर्नमेंट इंश्योर करेगा कि इस्लामिक प्रिंसिपल्स को फॉलो किया जा रहा है और पब्लिक वेलफेयर हो रहा है। The state is responsible, state मतलब गवर्नमेंट का क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है, enforcing Sharia compliance law and regulation, मतलब इस्लामिक लॉ को रूल्स एंड रेगुलेशन फॉलो किया जा रहा है उसको इंश्योर करेगा, protecting consumer rights and providing public goods and services. Government का काम है कंज्यूमर के राइट्स को प्रोटेक्ट करना और रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाकर रखना ताकि किसी कंज्यूमर एक्सप्लॉयटेशन ना हो, कंज्यूमर के राइट्स को प्रोटेक्ट करना। ठीक है, चलो आखिरी टॉपिक सस्टेनेबल डेवलपमेंट, जो हम स्टार्टिंग में भी पढ़े थे। आ, इनका जो इकोनॉमी होता है, इनका जो लॉ होता है, वो बहुत फोकस्ड रहता है सस्टेनेबल डेवलपमेंट के ऊपर। Islamic economy emphasizes the concept of sustainable development which involves responsible stewardship of natural uh, resources, environmental conservation and inter intergenerational equity, intergenerational equity. Economic activity are expected to consider the long-term consequence on society and environment. Long term के लिए होता है। मैं कुछ इंपॉर्टेंट वर्ड्स को मैं, सर आप तो कुछ भी नहीं कर रहे, रीड कर रहे हो खाली। मैं पहले ही बोला था ये वाले टॉपिक को मैं खाली रीड करूंगा क्योंकि ये मेरा एक्सपर्टीज नहीं है, मैं कभी पढ़ाया नहीं हूं, मैं B.COM के बच्चों को ही पढ़ाता हूं ये, बाकी मैं इकोनॉमिक्स जिसको भी पढ़ाता हूं कहीं पर भी ये टॉपिक नहीं है। अगर होता, मैं बार बार इस टॉपिक को पढ़ाया होता तो शायद मैं बहुत अच्छे तरीके से इसको पढ़ा पाता। ठीक है, तो ये टोटल पूरे सिलेबस में एक ही ऐसा टॉपिक है जो मुझे उतने अच्छे तरीके से नहीं आता है। ठीक है, Economic activity are expected to consider the long term consequence on society and the environment. Islamic economy seek to integrate economic activity with the moral and ethical consideration, promoting economical prosperity, social justice and spiritual well-being in accordance with the Islamic principles. Clear है बात? तो ये हमारे सारे पॉइंट है। तो सर क्या आपको नहीं आता है तो हम ये नोट्स एग्जाम के लिए फॉलो कर सकते हैं? हंड्रेड परसेंट फॉलो कर सकते हो। इसको अगर लिख कर आ गए तो कोई भी टीचर एक मार्क्स भी तुम्हारा नहीं काट पाएगा, पूरा फुल मार्क्स मिलेगा, उसका गारंटी है। ठीक है, चलो तो ये हो गया हमारा टॉपिक Islamic Economy के बारे में। यहाँ पर हम कंप्लीट करते हैं हमारा यूनिट नंबर वन। अब हम नेक्स्ट क्लास से शुरू करेंगे यूनिट नंबर टू। यूनिट वन का जितना भी क्वेश्चन प्रैक्टिस और बहुत सारे वीडियोस जो पेंडिंग हैं वो आएंगे, वो लास्ट में आएंगे जब हम सिलेबस को कंप्लीट करेंगे। पूरे सिलेबस को पहले पढ़ लेते हैं, फिर क्वेश्चन प्रैक्टिस और रिविजन्स, वन शॉट वगैरह सब कुछ हम लोग आगे कंडक्ट करवाएंगे। ठीक है, चलो एवरी हेलो, चलो bye bye everyone and thank you.